1-1-2014 को stock price थी और index था 1-1-2020 को stock price थी और index था 23 March 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब stock price थी और index था और current price है और index है यही figures चार्ट में देखते हैं अगर हमें Nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में चार बाते होनी चाहिए 1. लंबी अउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए 2. जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए Nifty के मुकाबले 3. जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए Nifty के मुकाबले 4. हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा share Nifty से better है या नहीं यानि कि पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1.1.2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1.01.2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए March में इस इन्वेस्टमेंट की value हो गई 1.1.2014 के दिन 1 लाग रुपए इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1.1.2020 के दिन इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए March 2020 में इस इन्वेस्टमेंट की value हो गई और करण इन्वेस्टमेंट की value है निफ्टी में एप्रीसेशन ज्यादा हुआ है इसलिए फर्स्ट पॉइंट निफ्टी ने जीत लिया है सेकंड पॉइंट शेर ने जीता थर्ड पॉइंट निफ्टी ने जीता ओवर्राल निफ्टी जीता यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले निफ्टी ने कितने percentage का return दिया यह शेर ने कितने percentage का return दिया विनर है आज अगर किसी को एक लाग रुपीज इन्वेस्ट करने है तो वो क्या करे यह stock में इन्वेस्ट करे निफ्टी 50 stocks में इन्वेस्ट करे या FD में इन्वेस्ट करे यह शेर के और निफ्टी के annualized return percentage हमने देखे है वही return percentage अगर भविश्य में भी continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा झाल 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 झाल